जय माता रानी की। गुरुदेव भगवान कहते हैं कि यदि कोई साधना करते वक्त यदि कोई किसी मंत्र का जाप करते हैं या किसी भी प्रकार के स्तोत्र का पाठ करते हैं तो उस विषय का भावार्थ ज्ञात होना परम आवश्यक होता है। कहने का तात्पर्य, यदि किसी मंत्र का जाप करते हैं तो उसका अर्थ भी हमें मालूम होना चाहिए। यदि हम किसी भी स्तोत्र का पाठ करते हैं तो उसका भी अर्थ हमें मालूम होना चाहिए, क्योंकि यदि मान लीजिए आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं और आपको उन श्लोकों का या फिर माँ भगवती दुर्गा देवी के उन चरित्रों के वर्णन का भावार्थ यदि आपके मन में उद्घाटित होने लगे जब आप पाठ करते हैं तो उसका एक अपना विशेष फल प्राप्त होता है। इसलिए इसी बात का ध्यान रखते हुए इस वीडियो के माध्यम से दुर्गा सप्तशती के प्रथम अध्याय का अर्थ पाठ करके और आप सभी को श्रवण कराएंगे, क्योंकि संस्कृत में प्रायः दुर्गा सप्तशती का पाठ श्रवण करने को मिलता है, परंतु दुर्गा सप्तशती के उन श्लोकों का अर्थ क्या है, किस प्रकार से माँ भवानी ने लीलाएं की हैं, किस प्रकार से दैत्यों का संहार किया है, इन सभी कथाओं को हम हिंदी में श्रवण करेंगे। और इसी उद्देश्य से आज से इस वीडियो के माध्यम से हम दुर्गा सप्तशती के 13वें अध्याय का भावार्थ आप सभी के लिए लेकर के आएंगे। अतः प्रथम अध्याय के अर्थ को श्रवण करते हैं। प्रथम चरित्र के ब्रह्मा ऋषि, महाकाली देवता, गायत्री छंद, नंदा शक्ति, रक्तदंतिका बीज, अग्नि तत्व और ऋग्वेद स्वरूप है। श्री महाकाली देवता की प्रसन्नता के लिए प्रथम चरित्र के जप में विनियोग किया जाता है। भगवान विष्णु के सो जाने पर मधु और कैटभ को मारने के लिए कमल से जन्मे ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था, उन महाकाली देवी का मैं स्तवन करता हूँ। वह देवी अपने 10 हाथों में खड्ग, चक्र, गदा, बाण, धनुष, परिघ, शूल, भुशुंडी, मस्तक और शंख धारण करती हैं। उनके 3 नेत्र हैं। वे समस्त अंगों में दिव्य आभूषणों से विभूषित हैं। उनके शरीर की कांति नीलमणि के समान है तथा वे 10 मुख और 10 पैरों से युक्त हैं।
मार्कंडेय ऋषि कहते हैं, सूर्य के पुत्र सावर्णी जो आठवें मनु कहे जाते हैं, उनकी उत्पत्ति की कथा विस्तार पूर्वक कहता हूँ, सुनो। सूर्य कुमार महाभाग सावर्णी भगवती महामाया के अनुग्रह से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए, वही प्रसंग सुनाता हूँ। पूर्व समय की बात है, स्वारोचिष मनवंतर में सुरथ नाम के एक राजा थे जो चैत्र वंश में उत्पन्न हुए थे। उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था। वे प्रजा का अपने औरस पुत्रों की भांति धर्मपूर्वक पालन करते थे। फिर भी उस समय कोला विध्वंसी नाम के क्षत्रिय उनके शत्रु हो गए। फिर भी राजा सुरथ की दंडनीति बड़ी ही प्रबल थी। उनका शत्रुओं के साथ संग्राम हुआ। फिर भी कोला विध्वंसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरथ युद्ध में हार गए। युद्ध भूमि में परास्त होने के पश्चात वह अपने नगर को लौट आए और केवल अपने देश के राजा होकर के ही रहने लगे। कहाँ तो राजा समस्त पृथ्वी के राजा थे, परंतु युद्ध हारने के पश्चात वह सिर्फ अपने देश के ही राजा रह करके और रहने लगे। कुछ ही समय पश्चात प्रबल शत्रुओं ने पुनः राजा सुरथ पर आक्रमण कर दिया। राजा का बल क्षीण होता चला गया, इसलिए उनके दुष्ट, बलवान एवं दुरात्मा मंत्रियों ने वहाँ उनकी राजधानी में भी राजकीय सेना और खजाने को हथिया लिया। राजा सुरथ का प्रभुत्व अब नष्ट हो चुका था, इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोड़े पर सवार होकर के वहाँ से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए। वहाँ उन्होंने मेधा मुनि का आश्रम देखा, जहाँ कितने ही हिंसक जीव अपनी स्वाभाविक हिंसा वृत्ति को छोड़कर बहुत ही शांत भाव से रहते थे। तथा मेधा मुनि के बहुत से शिष्यों से उस वन की शोभा बड़ी ही सुंदर और भी शोभायमान हो रही थी। वहाँ जाने पर मेधा मुनि ने उनका सत्कार किया और राजा सुरथ भी मुनिश्रेष्ठ के आश्रम पर यहाँ वहाँ विचरण करते रहे। ममता से आकृष्टवान होकर के और वह चिंता करके विचार करने लगे कि पूर्व काल में मेरे पूर्वजों ने जिसका पालन किया था, वही नगर आज मुझसे रहित है। पता नहीं मेरे दुराचारी भृत्यगण उसकी धर्मपूर्वक रक्षा करते होंगे या नहीं। जो सदा मद की वर्षा करने वाला और शूरवीर था, वह मेरा प्रधान हाथी अब शत्रुओं के अधीन होकर न जाने किन भोगों को भोगता होगा। जो लोग मेरी कृपा, धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे, वे निश्चय ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरण करने लगे होंगे।
उन दूसरे राजाओं के द्वारा सदा खर्च होते रहने के कारण अत्यंत कष्ट से जमा किया हुआ मेरा वह खजाना भी अब निश्चित ही खाली हो गया होगा। इस प्रकार का चिंतन करते हुए राजा सुरथ निरंतर सोचते रहते थे। एक दिन उन्होंने वहाँ महामुनि मेधा के आश्रम के निकट एक वैश्य को देखा और उससे पूछा, अरे भाई, तुम कौन हो? यहाँ तुम्हारे आने का कारण क्या है? तुम क्यों शोकग्रस्त और अनमने से दिखाई देते हो? राजा सुरथ का यह प्रेम पूर्वक कहा हुआ वचन सुनकर के वैश्य ने बड़ी ही विनती भाव से उन्हें प्रणाम करके कहा, राजन, मैं धनियों के कुल में उत्पन्न एक वैश्य हूँ। मेरा नाम समाधि है। मेरे दुष्ट स्त्री पुत्रों ने धन के लोभ से मुझे घर से बाहर निकाल दिया है। मैं इस समय धन, स्त्री और पुत्रों से वंचित हूँ। मेरे विश्वसनीय बंधुओं ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया है। इसलिए दुखी होकर के मैं भी वन में चला आया हूँ। यहाँ आने के पश्चात न जाने हमारे पुत्र और हमारी स्त्री तथा हमारे स्वजन कुशलतापूर्वक रहते होंगे या नहीं। इस समय पता नहीं वे कैसी हालत में होंगे। क्या उन्हें कोई कष्ट भी होगा? क्या वे सदाचारी हैं या फिर दुराचारी हो गए होंगे? इतना सुनते ही राजा सुरथ ने पूछा, जिन लोभी स्त्री और पुत्रों के द्वारा तुम्हें घर से निकाल दिया गया, भला उनके प्रति तुम्हारे चित्त में इतने स्नेह का मोह क्यों है? वैश्य बोला, आप मेरे विषय में जैसी बात कहते हैं वह सब ठीक है, किंतु मैं क्या करूँ? मेरा मन ही नहीं मानता। मुझे भले ही घर से निकाल दिया उन्होंने, परंतु उन्हीं के प्रति मेरे हृदय में इतना स्नेह है। हे महामते, गुणहीन बंधुओं के प्रति जो भी मेरा चित्त इस प्रकार से प्रेममग्न हो रहा है, यह क्या है? इस बात को मैं जानकर भी नहीं जान पाता। उनके लिए मैं लंबी साँसें ले रहा हूँ और मेरा हृदय अत्यंत दुखित हो रहा है। मेरे इतने दुखी होने के बाद भी मेरा मन नहीं मानता। इसके लिए मैं क्या करूँ? मार्कंडेय ऋषि कहते हैं, इस प्रकार की वार्तालाप करते हुए राजा सुरथ और समाधि नामक वह वैश्य दोनों साथ साथ मेधा मुनि की सेवा में उपस्थित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्यायानुकूल विनयपूर्ण बर्ताव करके और उनके पास बैठ गए। इसके पश्चात वैश्य और राजा ने कुछ वार्तालाप करना आरंभ किया।
राजा ने मेधा मुनि से कहा, भगवान, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, उसे बताइए। मेरा चित्त अपने अधीन न होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दुख देती है। जो राज्य मेरे हाथ से चला गया है, उसमें और उसके संपूर्ण अंगों में मेरी ममता बनी हुई है। हे मुनिश्रेष्ठ, यह जानते हुए भी कि वह अब मेरा नहीं है, अज्ञानी की भांति मुझे उसके लिए दुख होता है। यह क्या है? इधर वैश्य भी घर से अपमानित होकर के आया है। इसके पुत्र, स्त्री और भृत्यों ने इसे छोड़ दिया है। स्वजनों ने भी इसका परित्याग कर दिया है, तो भी यह उनके प्रति अत्यंत हार्दिक स्नेह रखता है। इस प्रकार से मैं और ये दोनों ही बहुत ही दुखी हैं। जिनमें प्रत्यक्ष हमने दोष देखा, उन लोगों के लिए भी हमारे मन में ममता जनित आकर्षण पैदा हो रहा है। हे महाभाग, हम दोनों ही समझदार हैं, परंतु फिर भी जो मोह पैदा हुआ है, यह क्या है? विवेक शून्य पुरुष की भांति मुझमें और इसमें भी यह मूढ़ता प्रत्यक्ष दिखाई देती है। ऋषि कहते हैं, हे महाभाग, विषय मार्ग का ज्ञान सब जीवों को है। इसी प्रकार विषय भी सबके लिए अलग अलग हैं। कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते तो दूसरे रात में नहीं देखते, तथा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रात्रि में भी दोनों में भी बराबर देख सकते हैं। यह ठीक है कि मनुष्य समझदार होते हैं, किंतु केवल वे ही ऐसे नहीं होते। पशु, पक्षी और मृग आदि भी सभी प्राणी समझदार होते हैं। मनुष्यों की समझ भी वैसी ही होती है जैसी उन मृग और पक्षियों की होती है। यह बातें प्रायः दोनों में समान ही हैं। समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो, ये स्वयं भूख से पीड़ित होते हुए भी मोहवश बच्चों की चोंच में कितने चाव से अन्न के दाने डालते रहते हैं। हे राजन, क्या तुम नहीं देखते कि ये मनुष्य समझदार होते हुए भी लोभवश अपने किए हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाषा करते हैं? यद्यपि उन सब में समझदारी की कमी नहीं है, फिर भी वे संसार की स्थिति, जन्म मरण की परंपरा बनाए रखने वाले भगवती महामाया के प्रभाव द्वारा ममतामय भंवर से युक्त मोह के गहरे गर्त में गिराए गए हैं। इसलिए इसमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए। जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रा रूपा जो भगवती महामाया हैं, उन्हीं से यह जगत मोहित हो रहा है। वही भगवती महामाया देवी ज्ञानियों के भी चित्त को बलपूर्वक खींचकर मोह में डाल देती हैं। वे ही इस संपूर्ण चराचर जगत की सृष्टि करती हैं तथा वे ही प्रसन्न होने पर मनुष्यों को मुक्ति के लिए वरदान भी देती हैं। वे ही पराविद्या, संसार बंधन और मोक्ष की हेतुभूता सनातनी देवी तथा संपूर्ण ईश्वरों की भी अधीश्वरी हैं।
राजा ने पूछा, भगवान, जिन्हें आप महामाया कहते हैं, वे देवी कौन हैं? हे ऋषिवर, उनका आविर्भाव कैसे हुआ तथा उनके चरित्र कौन कौन से हैं? ब्रह्मवेत्ताओं में श्रेष्ठ हे महर्षि, उन देवी का जैसा प्रभाव हो, जैसा स्वरूप हो और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो, वह सब मैं आपके मुखारविंद से सुनना चाहता हूँ। ऋषि बोले, राजन, वास्तव में तो वे देवी नित्य स्वरूपा ही हैं, संपूर्ण जगत उन्हीं का रूप है तथा उन्होंने समस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है, फिर भी उनका प्राकट्य अनेक प्रकार से होता है। वह मुझसे सुनो। जब देवताओं के कार्य को सिद्ध करने के लिए देवी प्रकट होती हैं, उस समय लोक में उत्पन्न हुई कहलाती हैं। कल्प के अंत में जब संपूर्ण जगत एकार्णव में निमग्न हो रहा था और सबके प्रभु भगवान विष्णु शेषनाग की शैया बिछाकर योग निद्रा का आश्रय लेकर के सो रहे थे, उस समय उनके कानों के मैल से दो भयंकर असुर उत्पन्न हुए, जो कि मधु और कैटभ नाम से विख्यात हुए। वे दोनों ब्रह्मा जी का वध करने को तैयार हो गए। भगवान विष्णु के नाभि कमल में विराजमान प्रजापति ब्रह्मा जी ने जब उन दोनों भयानक असुरों को अपने पास आता हुआ देखा और भगवान को सोया हुआ देखा, तब एकाग्रचित्त होकर के उन्होंने भगवान विष्णु को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन करना आरंभ किया। जो इस विश्व की अधीश्वरी, जगत को धारण करने वाली, संसार का पालन और संहार करने वाली तथा तेजः स्वरूप भगवान विष्णु की अनुपम शक्ति हैं, उन्हीं भगवती निद्रा देवी की भगवान ब्रह्मा स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी कहते हैं, देवी, तुम ही स्वाहा, तुम ही स्वधा और तुम ही वषटकार हो। स्वर भी तुम्हारे ही स्वरूप हैं, तुम ही जीवनदायिनी सुधा हो। नित्य अक्षर प्रणव में आकार, उकार, मकार, इन तीन मात्राओं के रूप में तुम ही स्थित हो तथा इन तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदु रूपा नित्य अर्ध मात्रा है, जिसका विशेष रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। देवी, तुम ही संध्या, सावित्री तथा परम जननी हो। देवी, तुम ही इस विश्व ब्रह्मांड को धारण करती हो, तुमसे ही इस जगत की सृष्टि होती है, तुम ही से इसका पालन होता है। तुम ही कल्प के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो। जगन्मयी देवी, इस जगत की उत्पत्ति के समय तुम सृष्टि रूपा हो, पालन काल में स्थिति रूपा हो तथा कल्पांत के समय संहार रूप धारण करने वाली हो।
तुम ही महाविद्या, महामाया, महामेधा, महास्मृति, महामोह रूपा, महादेवी और महासुरी हो। तुम ही तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली सबकी प्रकृति हो। भयंकर कालरात्रि, महारात्रि और मोहरात्रि भी तुम ही हो। तुम ही श्री, तुम ही ईश्वरी, तुम ही ह्री और तुम ही बोधस्वरूपा बुद्धि हो। लज्जा, पुष्टि, तुष्टि, शांति और क्षमा भी तुम ही ही हो। तुम खड्गधारिणी, शूलधारिणी, घोर रूपा तथा गदा, चक्र, शंख और धनुष धारण करने वाली हो। बाण, भुशुंडी और परिघ ये भी तुम्हारे अस्त्र हैं। तुम सौम्य और सौम्यतर हो। इतना ही नहीं, जितने भी सौम्य एवं सुंदर पदार्थ हैं उन सब की अपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदरी भी हो। पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी भी तुम ही हो। सर्वस्वरूपे देवी, कहीं भी सत असत रूप जो कुछ वस्तुएं हैं और उन सब की जो शक्ति है वह भी तुम ही हो। ऐसी अवस्था में तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है जो इस जगत की सृष्टि, पालन और संहार करते हैं। उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है, तब तुम्हारी स्तुति करने में यहाँ कौन समर्थवान हो सकता है। मुझको, भगवान शंकर को तथा भगवान विष्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है। अतः तुम्हारी स्तुति करने की शक्ति किसमें है? देवी, तुम तो अपने इन उदार प्रभावों से ही प्रशंसित हो। ये जो दोनों दुर्धर्ष असुर मधु और कैटभ हैं, इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विष्णु को शीघ्र ही जगा दो। साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धि भी उत्पन्न कर दो। ऋषि कहते हैं, राजन, जब ब्रह्मा जी ने वहाँ मधु और कैटभ को मारने के उद्देश्य से भगवान विष्णु को जगाने के लिए तमोगुण की अधिष्ठात्री देवी योग निद्रा की इस प्रकार स्तुति की, तब वे भगवान के नेत्र, मुख, नासिका, बाहु, हृदय और वक्षस्थल से निकल करके अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी की दृष्टि के समक्ष खड़ी हो गईं। योग निद्रा से मुक्त होने के पश्चात जगत के स्वामी भगवान जनार्दन उस एकार्णव के जल में शेषनाग की सैया से जाग उठे। फिर उन्होंने उन दोनों असुरों को देखा। वे दुरात्मा मधु और कैटभ अत्यंत बलवान तथा पराक्रमी थे। क्रोध से लाल आंखें किए हुए ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए उद्योग कर रहे थे। तब भगवान श्री हरि ने उठकर उन दोनों के साथ पाँच हजार वर्षों तक केवल बाहु युद्ध किया।
वे दोनों भी अत्यंत बल के कारण उन्मत्त हो रहे थे। इधर महामाया ने भी उन्हें मोह में डाल रखा था, इसलिए वे भगवान विष्णु से कहने लगे, हम तुम्हारी वीरता से संतुष्ट हैं, तुम हम लोगों से कोई वर मांग लो। भगवान श्री हरि बोले, यदि तुम दोनों मुझ पर प्रसन्न हो तो अब मेरे हाथों से ही मारे जाओ। बस इतना ही वरदान मुझे दे दो, बस इतना सा ही वरदान तो मैंने मांगा है। यहाँ दूसरे किसी और वर को मांगने से कोई प्रयोजन नहीं है। ऋषि कहते हैं, मधु और कैटभ दोनों धोखे में आ गए और धोखे में आने के पश्चात संपूर्ण जगत में जल ही जल देखा। तब कमल नयन भगवान से कहा, जहाँ पृथ्वी जल में डूबी हुई न हो, जहाँ सूखा स्थान हो, वहीं हमारा वध करो। ऋषि कहते हैं, तब तथास्तु कह करके शंख चक्र और गदा धारण करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक को अपनी जांघ पर रख करके और चक्र से काट दिया। इस प्रकार ये देवी महामाया ब्रह्मा जी की स्तुति करने पर स्वयं प्रकट हुई थीं। अब पुनः तुमसे उनके प्रभाव का वर्णन करता हूँ, सुनो। इस प्रकार से दुर्गा सप्तशती के प्रथम अध्याय का भावार्थ आप सभी के लिए कहा गया। आगे की और कथा दूसरे अध्याय में कही जाएगी। जय माता रानी की।